आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी, चटपटे, बहुत ही मज़ेदार स्पाइसी Punjabi chole जो कि स्पेशल मसालों वाले बनते हैं। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो Punjabi chole बनाने के लिए सबसे पहले आपको छोले को भिगा लेना, यानी कि काबुली चने। तो सफ़ेद चने को मैंने डेढ़ कप रात में भिगा दिया था। अगर आपको दिन में बनाना है तो कम से कम इसे पाँच से छः घंटे के लिए उबले हुए पानी में इसे अच्छे से सोक कर लेना है, अच्छे से भीग जाए। अब इसमें ऐड करेंगे तेज़पत्ता, दालचीनी की लकड़ी और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देना है। दो सूखी लाल मिर्च ऐड कर देंगे और कश्मीरी मिर्च ऐड कर देंगे थोड़ा सा कलर के लिए। और आधा छोटा चम्मच ऐड करेंगे इसमें देसी घी, जिससे इसका flavour बहुत अच्छा आ जाएगा और हमारे जो छोले हैं बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। तो इन सारी चीज़ों को हमें इसमें मिक्स करके और ढक्कन बंद कर देंगे और चने अच्छे से गल जाएँ तब तक हमें इसे पका लेना है। तो यहाँ पे स्पेशल मसाला बनाएँगे इसके लिए। तो यहाँ पे ले लिया मैंने डेढ़ चम्मच साबुत धनिया और आधा चम्मच ले लेंगे इसमें ज़ीरा। तो जितना धनिया उसका आधा ज़ीरा लेंगे और तीन से चार ले लेंगे हरी इलायची और आधा छोटा चम्मच ले लेंगे काली मिर्च और एक ले लेंगे बड़ी इलायची। यानी कि काली इलायची अगर छोटे साइज़ की है तो आप दो ले सकते हैं। मेरी बड़ी थी तो मैंने एक ही ली। चार से छः ले लेंगे लौंग और आधा फूल ले लेंगे जायत्री का और चुटकी भर ले लेंगे इसमें अजवाइन। अजवाइन ऐड करने से एक flavour ऐड हो जाएगा और हाजमे में भी मदद करेगी। तो यहाँ पे मैंने तवे को अच्छे से गर्म कर लिया था, सारे मसाले हम तवे पे डाल देंगे और हल्का सा इन्हें रोस्ट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, बस इसमें अच्छे से खुशबू आने लगे। तो ये देखिए इतना गर्म है कि मैं इन्हें हाथों से छू रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा आपने तवे को गर्म नहीं करना और बहुत ज़्यादा मसाले को जलाना भी नहीं है। और एक चम्मच इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी, इससे बहुत अच्छा सा flavour आ जाएगा। और दो से तीन चुटकी इसमें ऐड कर देंगे हींग हींग से flavour बहुत अच्छा आ जाएगा। तो सारी चीज़ों को हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है, हल्का सा इसे कड़क कर लेना है, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है। और साबुत लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, आप चाहें तो पाउडर भी ले सकते हैं, बाद में आप पाउडर वाले लाल मिर्च ऐड कीजिएगा मसाले। तो मसालों की इस तरह से हमें हल्का सा गर्म कर लेने से इसकी खुशबू एक्टिव हो जाती है, बहुत अच्छी इसकी खुशबू आती है। और ठंडा करके हम इसे इस तरह से पाउडर बना लेंगे। तो यहाँ पे चार मीडियम साइज़ की प्याज ले ली मैंने, इसे फाइन चॉप कर लेंगे। और कढ़ाई में मैंने चढ़ा दिया ऑयल। तो तेल आप अपने हिसाब से लीजिए, जिस हिसाब से आप कम ज़्यादा खाते हो। तो यहाँ देखिए हमारे छोले भी बहुत अच्छे से गल चुके हैं और बहुत अच्छा इसका कलर भी आया है। तो ये देखिए इस तरह से बहुत अच्छे से गल चुके हैं और यहाँ पे तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब तेल में ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच ज़ीरा और ज़ीरा ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे फाइन की हुई प्याज भी। और प्याज को हमें अच्छे से गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लेना है। जब तक हमारी प्याज गोल्डन हो रही तब तक हम यहाँ कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे ले लिया मैंने धनिए की डंठल को।
अक्सर हम डंठल को वेस्ट समझकर फेंक देते हैं, लेकिन इसमें बहुत अच्छा सा flavour छुपा होता है, बहुत अच्छी खुशबू होती है। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने इसे फाइन कट कर लिया और दो हरी मिर्च भी ले ली। आप हरी मिर्च कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। और प्याज में ये ऐड करके इन्हें भी अच्छे से हमें भून लेंगे। तो जब आप प्याज के साथ धनिया की डंठल को भूनेंगे तो इसमें बहुत अच्छा सा flavour और बहुत अच्छी सी खुशबू, धनिया की डंठल की खुशबू आएगी तो आप ये ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो ये देखिए प्याज हल्के से गोल्डन हो चुकी है और अब इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने ऐड किया एक चम्मच अदरक का पेस्ट और एक चम्मच लहसुन का और इन्हें भी हम दो मिनट के लिए भून लेंगे। तो अब हम तैयारी कर लेते हैं मसालों की। तो यहाँ पे मैंने ले लिया चार टेबल स्पून दही, इसमें ऐड कर देंगे बनाया हुआ जो मसाला, उसे ऐड कर देंगे दो चम्मच। अगर आप ज़्यादा मसाला खाते हो तो आप और ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। और इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी हल्दी, दो चुटकी हल्दी ऐड करेंगे और एक चम्मच इसमें ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर। आप देगी मिर्च भी ले सकते हैं, अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को दही के अंदर, इस तरह से फेंट लेंगे अच्छे से। और देखिए प्याज हमारी बहुत अच्छे से गोल्डन हो चुकी है, अब इसमें ऐड कर देंगे। तो दही के अंदर मैंने मसालों को अच्छे से फेंट लिया था और अब इसमें ऐड कर देंगे प्याज में। तो जब हम दही वाले मसाले ऐड करेंगे तो गैस की फ्लेम बिल्कुल लो होनी चाहिए, वरना दही हमारी फट जाएगी। और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर ले लिया, इस तरह से मैंने रफली इसे कट कर लिया और इसे भी ऐड कर देंगे। और थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे ताकि अच्छे से गल जाए। और ढक्कन लगा के तीन से चार मिनट के लिए सारे मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे अमचूर पाउडर। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप चाट मसाला या फिर इमली का पल्प भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए मसाले अच्छे से जब तक भून रहे हैं तब तक हम ये छोले को इस तरह से मैश कर लेंगे, इसे हल्का सा फोड़ लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से चम्मच की मदद से आपने फोड़ लेना है। ये देखिए हमारे मसाले भी बहुत अच्छे से भुन चुके हैं और अब इसमें ऐड कर देंगे चने को। तो ये देखिए छोलों को मैंने हल्का सा फोड़ दिया था इस तरह से, हल्का सा घोट देना है। और मैंने लाल मिर्च को निकाल लिया कि कहीं बहुत ज़्यादा तीखा ना हो जाए। तो ये देखिए इस तरह से आपने चम्मच हो या फिर स्पैचुला हो, इस तरह से आपने फोड़ लेना है। बहुत ज़्यादा इसे मशी नहीं करना है, बस इससे हल्का सा थर्टी परसेंट तक फोड़ देना है चने को। तो अब दो से तीन मिनट के लिए मसाले के साथ में चने को अच्छे से भून लेना है ताकि इसमें भी बहुत अच्छा सा flavour आ जाए मसालों का और हमारे चने भी बहुत अच्छे से भून जाए। तो ये देखिए इस तरह से हमें चला लेना है और अच्छे से इन्हें भून लेना है। तो अब इसमें ऐड करेंगे चीनी, बस दो चुटकी ऐड करना है, इससे flavour बहुत अच्छा सा इन्हेंस हो जाएगा। तो चीनी बस हमें दो चुटकी ऐड करनी, इससे ज़्यादा नहीं ऐड करनी वरना टेस्ट ख़राब हो जाएगा।
तो अब इसमें ऐड करेंगे पानी। तो मैंने वही पानी इस्तेमाल किया जिससे हमने छोले को उबाल लिया था, वही पानी इसमें ऐड कर देंगे। और पानी ऐड करने के बाद पाँच से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हमें पका लेना है। तो ये देखिए बहुत ही मज़ेदार से हमारे ये Punjabi chole बन के तैयार हो चुके हैं। लास्ट में मैंने ऐड कर दिया इसमें खूब सारी धने की पत्ती। तो ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की इसकी खुशबू, क्योंकि हमने special masale खुशबू वाले बनाए थे, उसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है इन मसालों से। तो आप चाहें तो ऊपर से भी थोड़ा सा इसमें छिड़क सकते हैं मसालों को। और ये देखिए बहुत ही मज़ेदार सा हमारा पंजाबी छोला बन के तैयार हो चुका। तो ग्रेवी कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आप चाहे तो इसे बिल्कुल गाढ़ा बना सकते हैं या फिर आप इसे पतला बना सकते हैं। recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सपोर्ट के लिए channel को subscribe करना ना भूल।